नमस्कार दोस्तों मेरा नम सागर है और स्वागत है आप सभी का सेजडी नौलेज अड़ा यूटूब चैनल पर दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप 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 आड़ आईपर लिंक इन गूगल डॉक्स शुरू से अन तक वीडियो को देखते रहे और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप चाहते हैं इस तरह के वीडियो देखने के लिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके पेल आइकान को प्रेस कर लेजे तो चले वीडियो को स्टार्ट करते हैं अपने computer screen पर तो चले वीडियो को स्टार्ट करते हैं आज हम देखने वाले हैं How to add a hyperlink in google.do तो hyperlink add करना सबको आता ही होगा जिनको नहीं पता उनको मैं आज बता दोंगा तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने xdx ले आए please see new images on this website और prepick.com तो सबसे पहले यहाँ पर मैं prepick.com का text सिलेक कर देता हूँ और यहाँ पर insert link और control के उसका shortcut है उस पर अभी click कर देता हूँ उसके बाद आपको यहाँ पर tutorial भी मिल जाएंगे आपको कुन से tutorial को hyperlink connect करना है आप उसमें कर सकते हैं या heading और bookmarking को भी आप hyperlink बना सकते है तो फिलल मैं इसको back कर लेता हूँ यहाँ पर एक website open कर लेता हूँ जो कि उसकी original website है तो यहाँ पर यह website open होगे है इसका URL मैं अभी copy कर लेता हूँ फेपिक.com करके यहाँ पर यहाँ पर लेटेस आपको images चाहिए तो यहाँ पर यहाँ पर लेटेस image मिल जाएंगे hyperlink add कर देया अभी इस पर double click करता हूँ तो यहाँ पर आपको copy link का option मिल जाएगा उसके बाद edit link का option मिल जाएगा और remove link का option मिल जाएगा तो यहाँ पर यहाँ से आप copy link कर सकते हैं आपको edit करना है edit भी कर सकते हैं remove भी link कर सकते हैं आपने यह भी देखा था कि यहाँ पर डबल क्लिक करके आप यहाँ से रिडारेक्ट करके ओरिजिनल वेबसाइट में जा सकते हैं तो बस आज के लिए इतना है तो यह वीडियो आपको कैसे लगा नीचे कमेंट करके बताई अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजे अपने दोस्तों के साथ शेर कीजे और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं इस तरह का वीडियो देखने के लिए त चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लिजे तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू